अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema. I welcome back with another video of capital smart city. आज की इस वीडियो में capital smart city में overseas central में ओवरऑल जितनी डेवलपमेंट हुई है overall from sector A till sector F वो एक्सप्लेन करूंगा। और उसके साथ साथ जो अम्यूनिटीज़ पे काम हो रहा है स्पेसिफिकली जैसे मस्जिद बन रही है, जैसे गर्ल्स कॉलेज बन रहा है, जैसे स्मार्ट स्टेम स्कूल बन रहा है, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो भी आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। बट ओवरऑल इस वीडियो में सेंट्रल के जितने ब्लॉक्स हैं उस हवाले से डिटेल से आपको एक व्यू मिल जाएगा कि ओवरऑल सेंट्रल में डेवलपमेंट कहाँ से हो रही है। Before going in the detail सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ गूगल अर्थ लोकेशन पर और मैप पे, ताकि आपको समझ आ जाए वीडियो स्टार्ट होने से पहले कि वीडियो किस हवाले से किस टॉपिक पर है और स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा और एंडिंग पॉइंट कौन सा होगा। तो आपको जेनेरिकली बड़ी अच्छी समझ आ जाएगी उन मेंबर्स को जिनके overseas central में ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट पार्कड है, उनको अपनी इन्वेस्टमेंट पे बेहतरीन फॉलोअप मिल सके। इस वक्त हम स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो स्पेसिफिकली वो overseas central के हवाले से है और overseas central को मैं स्पेसिफिकली एक्सप्लेन करूँ तो जो सेंट्रल में रिंग रोड बन रहा है उसके हवाले से है। अगर हम सेंट्रल के रिंग रोड की बात करें कि सेंट्रल में जो रिंग रोड बन रहा है उसके लेफ्ट और राइट साइड पे जो ब्लॉक्स आते हैं उनमें स्टार्टिंग पॉइंट जो है, अगर मैं मैप को थोड़ा सा कर्व कर दूँ, ये रिंग रोड का स्टार्टिंग पॉइंट है। इस रिंग रोड के स्टार्टिंग पॉइंट से वीडियो का रिकॉर्डिंग पॉइंट स्टार्ट होता है और उसके बाद राइट साइड पे जो प्लॉट्स हैं वो सारे के सारे प्लॉट्स जो हैं वो बारह मरला के प्लॉट हैं। लेफ्ट साइड पे प्लॉट बारह मरला के हैं। उसके बाद आगे जाके छः कनाल की ये मस्जिद, उसके बाद यहाँ पे मिनी मार्केट बनेगी उसके प्लॉट्स, और उसके साथ आगे जूनियर स्कूल जो है फाइव पॉइंट जीरो फोर कनाल का और हायर कॉलेज सिक्स पॉइंट सिक्स कनाल का। इसके हवाले से एक्सप्लेन करूँगा और लीनियर पार्क को ही मैं फॉलो करूँगा। आगे जाके लीनियर पार्क जो है वो थोड़ा सा लेफ्ट टर्न हो जाता है, कर्व हो जाता है, तो उसमें आगे जाके सेक्टर एफ फिर डॉक्टर एनक्लेव और दोबारा जब एंडिंग पार्ट होगा वीडियो का उसमें ये 400 फीट रोड और 400 फीट से एडजेसेंट रोड स्पेसिफिकली ये सेक्टर ई में जो डेवलपमेंट हो रही है, ये सेक्टर ई काफ़ी बड़ा ब्लॉक है, यानी कि जो बीच में ये गाँव गुजरता है, गाँव की जो गाँव की रोड गुजरती है, इसके ऑपोजिट साइड पर भी ये मंदवाल गाँव की रोड है, ऑपोजिट साइड पर भी सेक्टर ई का पार्ट आता है। उसके बाद फिर वन एटी फीट वाइड रोड आएगा, फिर सेक्टर एफ स्टार्ट होगा, सेक्टर जी में इंक्लूडेड होगा। तो ओवरऑल जो वीडियो का स्टार्टिंग पॉइंट होगा वो रिंग रोड के इस पॉइंट से स्टार्ट होगा। अगर हम बात करें स्पेसिफिकली ये वाला जो पार्ट है जहाँ पे सेक्टर ए स्टार्ट होता है, अगर हम गूगल अर्थ लोकेशन की बात करें तो गूगल अर्थ पे अभी तक ये वाला जो पार्ट है ये अपडेटेड नहीं है, यहाँ पे इमेजेस गूगल पे अपडेट नहीं हुई, बट आप एक्चुअल वीडियो फुटेज में आइडिया हो जाएगा आपको कि एक्चुअल ग्राउंड रियलिटी इस ब्लॉक की स्पेसिफिकली कहाँ स्टैंड करती है। Again back to real time footage, इस वक्त हम स्क्रीन पे जो रिंग रोड है जो overseas central क्रॉस करने के बाद ऑपोजिट साइड आता है, याद रहे इस रिंग रोड के ऑपोजिट साइड पे आपका हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट है, आपकी न्यू टेक यूनिवर्सिटी है, उसके साथ साथ सोसाइटी की तरफ से जो बनाए जाने वाले प्रोजेक्ट्स हैं वो इस 180 फीट रोड के ऑपोजिट साइड पे आते हैं, जो लैंड अभी आप देख रहे हैं। और उसके बाद फिर मोटरवे है और मोटरवे के ऑपोजिट साइड पे ओवरसीज़ वेस्ट, डी एच ए नाइन इस तरह के जो प्रोजेक्ट्स हैं जो फ्यूचर में लॉन्च होने वाले प्रोजेक्ट्स हैं वो आएंगे। अब दोबारा हम स्टार्ट करते हैं उसी पॉइंट से जैसे सेक्टर ए में जहाँ स्टार्टिंग पॉइंट था रिंग रोड से लीनियर पार्क के साथ साथ आप सारी फुटेज देखेंगे। लीनियर पार्क का राइट साइड और लेफ्ट साइड वाली जो फुटेज है उससे आपको बेहतर आइडिया मिल जाएगा कि इस वक्त overseas सेंट्रल की डेवलपमेंट कहाँ स्टैंड करती है। अभी जो लीनियर पार्क का स्टार्टिंग में लीनियर पार्क के बिल्कुल सेंटर में हूँ, ये सारा लीनियर पार्क है। लेफ्ट साइड पे भी सेक्टर ए है, राइट साइड पे भी सेक्टर ए है और दोनों सेक्टर्स में जो प्लॉट्स हैं आप स्पेसिफिकली देख रहे हैं, ये सारे प्लॉट्स हैं बारह मरला के प्लॉट्स हैं। और ये जो पहली मस्जिद है ये सेक्टर ए के दरमियान में आती है लीनियर पार्क के। ये छः कनाल की मस्जिद है जिसकी राफ्ट आप देख सकते हैं कि अभी इसकी राफ्ट डल चुकी है और अभी आपको आने वाले चार से पाँच माह में इसका स्ट्रक्चर जो है वो भी कंप्लीट होता हुआ नजर आएगा। इसके साथ आगे चलते हैं तो आपको जहाँ पे मशीनरी खड़ी हुई पार्क नज़र आ रही है, इस पॉइंट पे मिनी मार्केट काम हो रहा है और आगे जहाँ पे डिप्रेशन है वहाँ पे एक ब्रिज बनेगा जो सेक्टर ए और सेक्टर बी को आपस में डिवाइड करेगा। अगर आप overseas central का मैप फॉलो करें तो मैप में आपको स्पेसिफिकली जो सेक्टर ए और सेक्टर बी के दरमियान में वाटर बॉडी नज़र आती है, ये वो वाली वाटर बॉडी है और इस वाटर बॉडी ने इसी तरह से रिटेन रहना है। हाँ, इस ब्रिज का जो डिज़ाइन है वो बहुत खूबसूरत डिज़ाइन है जो सोसाइटी की तरफ से तैयार किया गया है और साइट पर अगर आप विजिट करते हैं तो आपको इस डिज़ाइन की प्रॉपर जो बिल बोर्ड्स हैं वो भी मिल जाते हैं। अब आगे बात करें सेक्टर ए से जब आप सेक्टर बी की तरफ ट्रैवल करते हैं तो राइट साइड पर भी जो एरिया देख रहे हैं ये कमर्शियल मार्केट का एरिया, कमर्शियल सिविक सेंटर नाम है इसका और इसके साथ ही बिल्कुल रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स की बिल्डिंग है ये लीनियर पार्क के बिल्कुल राइट साइड पे। आज जैसे आप सेक्टर ए को क्रॉस करते हैं, अब सेक्टर बी की प्रीमिसेस और सेक्टर सी की प्रीमिसेस शुरू हो गई हैं। राइट साइड पे सारा सेक्टर सी आता है आपके इसके और लेफ्ट साइड पे सारा सेक्टर बी आता है। सेक्टर सी में जो प्लॉट्स हैं वो तमाम के तमाम प्लॉट्स जो हैं वो वन कनाल के हैं, फिफ्टी बाई नाइन्टी और स्क्वायर यार्ड्स में बात करें तो फाइव हंड्रेड स्क्वायर यार्ड्स। और सेक्टर बी में बात करें तो तमाम प्लॉट मोस्टली जो हैं आपके लिए नाइन्टी परसेंट जो प्लॉट है इसमें वो वन कनाल के ही हैं, पचास बाई नब्बे के प्लॉट पाँच सौ गज़ के। इसमें कुछ प्लॉट जो हैं अगर मैं काउंट करूँ स्पेसिफिकली मैं नंबर्स पे जाऊँ तकरीबन आप कह लें पंद्रह से बीस प्लॉट्स ऐसे ही यहाँ पे दो कनाल के हैं जो सोसाइटी की तरफ से यहाँ पे सेंट्रल ब्लॉक में जो दो कनाल के प्लॉट सेल किए गए थे। जैसे ओवरसीज़ ईस्ट में जाएँ तो सेक्टर जे में और सेक्टर ए में आपको दो कनाल के प्लॉट मिलते हैं। इस तरह सेक्टर बी में आपको दो कनाल के प्लॉट मिलते हैं। सेक्टर बी की अच्छी बात यह कि सेक्टर बी के लेफ्ट साइड पर रिंग रोड है और राइट साइड पर लीनियर पार्क वाला जो रोड है, दोनों साइडें आपको मेन बुलेवर्ड से जाकर कनेक्ट करती हैं और मेन इंटरचेंज से भी कनेक्ट करती हैं। अभी जो पॉइंट आप देख रहे हैं ये मॉस्क के प्लॉट है, इस पर जो प्लॉट पर कंस्ट्रक्शन ये five point two five कनाल का प्लॉट है। अगर इस मॉस्क के प्लॉट से आगे आपको दोबारा जो डिप्रेशन नज़र आ रही है, इसके लेफ्ट साइड पे सारा डी ब्लॉक है और राइट साइड पे सारा ई ब्लॉक है। याद रहे कि डी ब्लॉक की डेवलपमेंट सिर्फ ब्राउनिंग में और वो भी तकरीबन ट्वेंटी से थर्टी परसेंट का पार्ट है जो ब्राउन हुआ है। बाकी पार्ट अभी तक मेरे ख्याल से लिटिगेटेड है, वहाँ पे चूँकि ब्राउनिंग भी नहीं हुई तो इसको हम स्पेसिफाई कर सकते हैं कि यहाँ पे अभी तक सोसाइटी के बाद लैंड जो है वो मौजूद नहीं है। राइट साइड पर जो ई ब्लॉक है, ई ब्लॉक का जो प्लॉट है वो सारे का सारा जो है उसमें तकरीबन तमाम स्ट्रीट्स हैं वो डेवलप हो चुकी हैं, मोस्टली जो उनकी वो अलाइनमेंट है वो हो चुकी है और अभी इनमें प्रॉपर एसफाल्ट काम और बाकी जो अंडरग्राउंड काम है वो वहाँ पर हो रहा है। तो आगे जाके सोसाइटी की तरफ से फ्यूचर में जब यहाँ पर काम होगा तो इंशाल्लाह मैं डेफिनेटली टाइम टू टाइम उस हवाले से अपडेट करता रहूँगा। ये जो सेंट्रल में आपको रोड नज़र आ रहा है, इस रोड के ऑपोजिट साइड पे दोबारा सेक्टर ई है और सेक्टर ई से आगे फिर सेक्टर एफ है जो कि अभी मुकम्मल नॉन डेवलप है, सिर्फ पार्शियल पार्ट पे ब्राउनिंग हुई है, उसके अलावा यहाँ पे ब्राउनिंग भी नहीं हुई।
आगे डॉक्टर एनक्लेव आता है और डॉक्टर एनक्लेव जो है उसमें तकरीबन कह लें सिक्सटी सेवेंटी परसेंट एरिया ऐसा है जो डेवलप्ड है और फोर्टी परसेंट एरिया ऐसा है जो नॉन डेवलप्ड है। और इसके राइट साइड पर डॉक्टर एनक्लेव के आपको चार सौ फुट रोड और वहाँ से आगे आप एक्सेस लेके गोल्फ कोर्स में जा सकते हैं और लेफ्ट साइड पर आप जाते हैं तो आपको इंटरचेंज की एक्सेस मिलती है। अगर आज की डेट में आप smart city की साइट विजिट करना चाहते हैं, किसी भी सेक्टर में जाना चाहते हैं, किसी भी डिस्ट्रिक्ट के overseas east, overseas central, overseas prime one, Harmony Park overseas central या हार्मनी पार्क ओवरसीज़ ईस्ट, आपको तमाम पॉइंट्स तक या तमाम ब्लॉक्स तक, आपको तमाम सेक्टर तक कारपेट रोड मिलता है। हाँ, विड्थ पे आप आर्ग्यूमेंट कर सकते हैं कि विड्थ जिस तरह से सोसाइटी की तरफ से मास्टर प्लान में दिखाई गई थी कि आपको इंटरचेंज से उतरने के बाद चार सौ फुट का रोड मिलेगा तो उसके बाद फ़ौरन स्टार्ट हो जाएगा चार सौ फुट रोड, वो अभी काम मुकम्मल नहीं हुआ। इंटरचेंज के बाद जब आप उतरते हैं तो राइट साइड पे एक पचास फुट का रोड है जो डॉक्टर एनक्लेव को कनेक्ट करता है और बाकी जो है लेफ्ट साइड पे आपका डॉक्टर एनक्लेव की सारी टेरिटरी आती है, जहाँ पे अभी इस वक्त सोसाइटी की तरफ से डॉक्टर एनक्लेव में मेजर काम जो है तकरीबन सिक्सटी सेवेंटी परसेंट हो चुका है और वो उसको भी सोसाइटी की तरफ से not for sale रखा गया है। राइट now दोबारा लेफ्ट साइड पे आपके चार सौ फुट आ जाता है। अब ये वापसी की फुटेज है, इससे आपको दूसरे एंगल से देखने का आइडिया मिल जाएगा कि overseas central में ओवरऑल डेवलपमेंट कहाँ स्टैंड करती है। इसमें तमाम ब्लॉक्स शामिल हैं। सेक्टर जी के स्पेसिफिकली वीडियो है मैं दोबारा पोस्ट कर दूंगा, लेकिन सेक्टर जी का भी तकरीबन सेवेंटी परसेंट पार्ट ऐसा है जो डेवलप हो चुके हैं, ब्राउन हो चुका है। वहाँ पे भी स्ट्रीट्स का काम जो है और अंडरग्राउंड जो सेवरेज का काम है और अंडरग्राउंड वाले जो काम है वो रहते हैं, बाकी काम वहाँ पे मुकम्मल हो चुके हैं। दोबारा back to basic, sector E left side पे चार सौ फुट रोड और चार सौ फुट रोड से आगे दोबारा मंदवाल वाला जो रोड आपको बीच में सेंटर नजर आ रहा है। अच्छा, एक और सवाल सुनने को मिलता है कि ये जो रोड है इससे चार सौ फुट रोड के सेंटर में आता है, तो यहाँ पे अंडरपास बनाया जाएगा या ब्रिज बनाया जाएगा? जहाँ तक मेरी ज़ाती राय है, मेरे ख्याल में यहाँ पे अंडरपास बनेगा, क्योंकि सोसाइटी की तरफ से इस रोड को यहाँ तो ख़त्म नहीं कर सकते, आपको जो गाँव का रोड है उसको इस तरह मेंटेन करना है क्योंकि वहाँ पीछे आबादी ऑलरेडी है, तो अंडरपास जो है वो मोस्ट फिजिबल नज़र आता है। Let's see future में जाकर सोसाइटी इस पर क्या काम करती है। राइट now sector ई आप देख रहे हैं, सेक्टर ई में स्पेसिफिकली अगर मैं स्ट्रीट्स का नाम लूँ तो आपका street sixteen, street seventeen, street eighteen, street fifteen, street nineteen, जहाँ पे सात मरला के प्लॉट हैं और बाकी पाँच मरला के प्लॉट्स हैं। और इससे आगे आपके street fourteen, street thirteen, street twelve, street eleven, ये वाले ब्लॉक प्लॉट स्ट्रीट्स ऐसी हैं जिनकी विजिबिलिटी आपको मिल रही है कि ये वाली स्ट्रीट्स का भी करंट स्टेटस ऑफ डेवलपमेंट क्या है। राइट साइड पे आपको कुछ पार्शियल पार्ट जो है वो जो लीनियर पार्क का रोड है फिफ्टी फीट का वो नज़र आ रहा है, और उससे आगे दोबारा आपको कुछ पार्ट ऐसा है जिसकी ब्राउनिंग भी नहीं हुई और ऐसे का ऐसा है, मोस्ट प्रॉब्ली ये पार्ट भी जो लिटिगेटेड है, अभी तक सोसाइटी ने यहाँ पे काम का आगाज़ नहीं किया। और इससे आगे जाते हैं तो आपको फिर सेंटर में कुछ पहाड़ियाँ नज़र आती हैं, ये पार्ट लिटिगेटेड नहीं है, यहाँ पे मशीनरी लगी हुई है, डेवलपमेंट हो रही है। अब याद रहे कि जिस जगह पे सोसाइटी अपनी मशीनरी मूव कर सकती है, it means कि वो सोसाइटी के पास लैंड प्रिक्योर्ड है। It means कि सोसाइटी, आप पाकिस्तान में एक ट्रेंड है, आप किसी की ज़मीन पे जाके दस मिनट नहीं खड़े हो सकते, तो आप किसी पे मशीनरी कैसे चला सकते हैं। तो डेफिनेटली उसी ट्रेंड को फॉलो करते हुए कि ये जो आपको राइट साइड और लेफ्ट साइड पे जितनी लैंड नज़र आ रही है वो मोस्टली प्रिक्योर्ड है। अगर मैं लैंड के तनासुब की बात करूँ कितना परसेंट एरिया ऐसा है और सिर्फ सेंट्रल का जो प्रिक्योर्ड है और कितना परसेंट एरिया ऐसा जो प्रिक्योर्ड नहीं है, जो लिटिगेटेड है, तो मैं दो ब्लॉक्स को सिर्फ सेक्टर को हाईलाइट करूँगा, सेक्टर डी और सेक्टर एफ ऐसे दो ब्लॉक्स हैं या दो सेक्टर्स हैं जिनमें अभी तक थोड़ी सी लिटिगेशन बाकी है। बाकी तकरीबन तमाम सेक्टर्स जो हैं उनमें मोस्टली जो लैंड है क्लियर हो चुकी है। और सेक्टर ई में थोड़ा सा पार्शियल पार्ट है तीन चार स्ट्रीट्स का, आई थिंक सो वहाँ पे सोसाइटी ने मशीनरी नहीं लगाई हुई, तो मे बी हो सकता है कि मैं जब विजिट कर रहा हूँ तब ना लगी हो, वैसे वहाँ पे लगी हो। लेकिन वैसे अगर काउंट किया जाए तो एट्टी परसेंट से एटी फाइव परसेंट के आप रफ एस्टिमेट लगा लें, दिस जस्ट अ नंबर कि जितना पार्ट अभी सोसाइटी के पास लैंड जो है वो मुकम्मल प्रोक्योर्ड है। लेफ्ट साइड पे दोबारा मैं आपको जैसे स्टार्ट होते वीडियो में आपका लेफ्ट साइड पे कमर्शियल सेंटर सिविक सेंटर है, उसके बाद फिर आगे सेक्टर ए है, राइट साइड पे सेक्टर ए है, और आपको ये वाला जो प्लॉट नज़र आ रहा है दूसरी डिगिंग जो है ये मॉस्क का प्लॉट है, उससे आगे स्कूल का प्लॉट है। अगर आप overseas central में आज विजिट करते हैं ये तमाम चीज़ें आपको मिलेंगी। This video was recorded on twenty six of June twenty twenty three. तो अभी आगे जाके सोसाइटी अगले चार माह में जो डेवलपमेंट यहाँ पे करेगी, क्योंकि अगर आप साइट विजिट करते हैं तकरीबन आपको थ्री हंड्रेड फिफ्टी से थ्री हंड्रेड एटी के दरमियान नंबर ऐसा है मशीनरी का जो साइट पे विजिट मिलता है। मैंने ये पार्ट काउंट किया था क्योंकि हर मुख्तलिफ स्पॉट्स पे पचास पचास साठ साठ के नंबर्स के हिसाब से मशीनरी लगी हुई है, तो मैंने उस लिहाज से तकरीबन सात स्पॉट्स ऐसे थे जहाँ पे नंबर मैंने काउंट किया है। तो डेफिनेटली आपको तीन सौ पचास से तीन सौ अस्सी के दरमियान का नंबर मिलता है जो इस वक्त साइट पर मशीनरी काम कर रही है। अगेन दोबारा उसी रिंग रोड वाले पॉइंट पर वापस आ गए हैं और इस रिंग रोड वाले पॉइंट से ऑपोजिट साइड पे एजुकेशन डिस्ट्रिक्ट है, फिर मोटरवे है और मोटरवे के ऑपोजिट साइड पे सारा ओवरसीज़ वेस्ट है। याद रहे जो डी एच ए नाइन की प्रीमिसेस हैं ये ओवरसीज़ वेस्ट के लेफ्ट साइड पे आती हैं, यानी कि सोसाइटी का जो करंट इंटरचेंज है जो मंदवाल वाले मंदवाल वाले पुल के साथ बना हुआ है उससे तकरीबन आपके नौ किलोमीटर आगे या दस किलोमीटर आगे आपका डी एच ए नाइन शुरू होता है। अभी तक उसकी लॉन्चिंग ऑफिशियली नहीं की गई। So viewers this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर smart city में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like comment and share. और किसी भी सेक्टर या किसी भी टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हो तो कमेंट में मुझे लाजमी बताएं, मैं ट्राई करूँगा कि इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इस पर डिटेल से वीडियो बना सकूँ। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।